दोस्तों नमस्ते, एक बार फिर उपस्थित हूं आपके समक्ष बकरी पालन की एक शानदार जानकारी के साथ। और दोस्तों आज मैं मुजफ्फरपुर जिले में वीडियो बना रहा हूं। एक वर्ष पहले यहाँ पर बकरी पालन की शुरुआत हुई थी और फार्म के जो ऑनर हैं पहले दिल्ली में काम करते थे, लेकिन अब दिल्ली में जब उनका मन नहीं लगा तो फिर गाँव में आकर के ये बकरी पालन शुरू किए हैं। तो बहुत सारी जानकारी दोस्त आज के वीडियो में मिलने वाली है बकरी पालन के ऊपर कि कैसे आप बकरी पालन की शुरुआत करेंगे, मैनेज कैसे कर पाएंगे, गाँव में अगर रह रहे हैं तो कौन कौन सी परेशानियों का सामना आपको आपको करना पड़ सकता है, कम खर्च में कैसे बकरी पालन करें, क्या तरीका है कम खर्च में फीड कॉस्ट को कंट्रोल में लाने का, सारी जानकारी आज के वीडियो में समाहित रहेगी। दोस्तों बने रहिएगा हमारे साथ। तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं। प्रमोद जी स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
आपको भी नीरज जी स्वागत है हमारे फार्म पे आए।
तो प्रमोद जी आप अपने फार्म का पूरा पता हमारे किसान भाइयों को बताइए।
मेरे फार्म का मतलब मेरा ग्राम हुआ मतलब विष्णुपुर गोपाल, मेरा पोस्ट हुआ लालू छपरा, थाना पारू, जिला मुजफ्फरपुर, बिहार।
अगर पटना से कोई आएंगे तो कैसे आपके पास सरलता से आ सकते हैं?
पटना से कोई भी भाई आएंगे, अगर मुजफ्फरपुर से आते हैं तो मुजफ्फरपुर आकर क्या बोलते हैं सरैया आ जाए, सरैया से मतलब क्या बोलते हैं हमारा दो किलोमीटर चार किलोमीटर फार्म है दूर।
मानिकपुर।
हाँ मनिकपुर, मनिकपुर से मतलब दो से तीन किलोमीटर मेरा फार्म की दूरी है।
तो बकरी पालन की जो प्रमोद जी शुरुआत किए हैं वो कब किए थे और क्यों किए थे?
बकरी के पालन अभी हम पहले दिल्ली रहते थे समझे ना, बट दिल्ली में अब मन नहीं लगता है, इस कारण मतलब सोचे कि गांव में रहते हैं कुछ व्यवसाय किया जाए, तो सोचे कि कम खर्च में क्या किया जाए, तो सोचे कि बकरी फार्म करते हैं। तो बकरी के धंधा किए तो बकरी फार्म खोले हुए मतलब एक साल हो गया।
तो बकरी पालन जो शुरू किए थे एक साल पहले शुरू किए थे, तो उस समय कितने बकरी से शुरुआत किए थे? और ये शायद ये जो फार्म अभी हमारे भाई जो देख रहे हैं तो बिल्कुल ही नया है, एक साल पहले का तो नहीं लग रहा है। तो शुरुआत में कैसे शुरू किए थे, उस समय कैसा सेट था और कितनी बकरी लेकर आए थे, कितना पैसा लगा था आपको?
शुरुआत में तो हम क्या बोलते हैं करीब गांव का ही देसी बकरी ले आए थे, ब्लैक बंगाल, करीब चार पांच बकरी ले आए थे समझे ना, उससे मतलब शुरुआत किए थे। उसके बाद धीरे धीरे मतलब आठ बकरी हम इकट्ठे ले आए, जो ये बड़ा बकरी है बड़ा नस्ल का, तो आठ बकरी फिर हम क्या बोलते हैं ले आए और एक ब्रीडर ले आए समझे ना। अब उससे है कि मतलब और बढ़ रहा है, बच्चे सब है उसी का है, मतलब ये काली वाली बकरी के बच्चे हैं जो बढ़िया बकरी है। मतलब
ब्लैक बंगाल बकरी से आपने बकरी पालन की शुरुआत किया था, उसके बाद फिर बड़े नस्ल की बकरी भी आपके अभी फार्म में नज़र आ रही है।
सोचे कि मतलब कुछ बड़े नस्ल के भी रखा जाए कुछ।
तो हाँ, तो ब्लैक बंगाल छोड़कर फिर बड़े नस्ल की बकरी पर क्यों आए आप?
ये है कि हमारे पास दोनों सोचे कि मतलब कुछ बड़े बकरी भी रखे, मतलब अब वो छोटा कद की बकरी है, मतलब हम सोचे कि थोड़ा बड़े कद के भी बकरी रखा जाए समझे ना। तो इस बकरी को ले आए कि मतलब ये बकरी है कि थोड़ा बच्चा इसका हाइट बड़ा रहता है, लेंथ ग्रोथ भी बढ़िया करता है और बड़ी बकरी थोड़ा देखने में लगता है कि बकरी है। और गांव की बकरियां भी ठीक है, और ऐसे भी हम देसी बकरी भी ब्लैक बंगाल भी रखे हुए दोनों है हमारे पास। जो वो पहले से जो मेरा चार था वो चार से काफ़ी हो गया है, संख्या बढ़ गया है। बट अब जो है कि क्या बोलते हैं अब आठ लिया है, आठ से देखिए कि बच्चा मेरा काफ़ी है, मतलब दस बारह बच्चे ये हो गए हुए हैं।
यानी कि आठ चार बारह, बारह बकरी की खरीदारी आपने किया था ना?
हाँ जी।
तो बारह बकरी के खरीदने में आपको कितना पैसा लगा?
लगभग ये मतलब वो जो देसी बकरी जो था हम लाए हुए थे करीब ये मान के चलिए कि आपका बीस हज़ार में मतलब चार पाँच बकरी हम लाए थे। बट ये जो बकरी है करीब हम एक लाख रुपया मुझे खर्च हुआ, जो आठ बकरी और एक ब्रीडर लाए थे, तो करीब लाख रुपया मेरा इसमें खर्च हुआ है, समझे, लाख प्लस ही है, समझे ना।
अच्छा, यानी कि अभी जो शुरुआत किए थे शुरू में ब्लैक बंगाल बकरी और जो बाद में जो बड़े बड़े नस्ल की जो बकरी आप लेकर आए, दोनों मिला करके आठ चार बारह बकरी और एक ब्रीडर, तो दोनों मिला करके लगभग आपको एक लाख बीस हज़ार के आसपास खर्च हुआ।
एक ब्रीडर। हाँ जी, हाँ जी, इतना मेरा खर्च हो चुका था।
तो शुरू में जो किए थे सर, तो ये सेट तो शुरू का नहीं बना होगा,
शुरू में सेट ये नहीं था, समझे ना, साइड में ही मतलब जो हमारा क्या बोलते हैं एक दलान, छोटा मोटा दलान है, उसी में उसको हम रखते थे, समझे ना। फिर जब ये संख्या इसका बढ़ने लगा तो सोचे कि मतलब एक छोटा मोटा फर्म कम बजट में मतलब एक फर्म बनाया जाए, तो करीब इस ये फर्म बनाने में करीब मुझे एक लाख रुपया मतलब करीब करीब इस फर्म में एक लाख रुपया मेरा खर्च हुआ है, समझे ना। तो वही मान लीजिए कि स्टार्ट करने में क्या बोलते हैं अब एक लाख बीस हज़ार उधर खर्च हुआ था और एक लाख रुपया ये फर्म बनाने में खर्च हुआ है, मतलब दो बीस मतलब अभी तक हम इसमें पूंजी इन्वेस्ट कर चुके हैं।
यानी दो लाख बीस हज़ार रुपया अभी तक आपने बकरी पालन को शुरुआत करने में लगा दिया।
लगाए।
तो ये जो शेड है काफ़ी बढ़िया आपने बनाया है। अगर कोई व्यक्ति बाहर से कोई भी व्यक्ति अगर देखेगा तो नहीं कहेगा कि एक लाख में आपने ये बनाया है। काफ़ी बढ़िया भी बनाया, ऊपर एस्बेस्टस दिया है, फिर बगल में आपका वेंटिलेशन के लिए आपने जाली दिया है, फिर नीचे से भी स्टील वाला जो करकट होता है उसको उसका इस्तेमाल आपने किया है मजबूती के लिए। तो बहुत ज़्यादा इन्होंने कंस्ट्रक्शन में खर्च नहीं किया है, जो भी किया है तो बिल्कुल ही सोच समझ के इन्होंने किया है और करना भी चाहिए। जो भी सर ये गाँव में बकरी पालन आप कर रहे हैं तो कौन कौन सी परेशानी गाँव में बकरी पालन करने के दौरान आपको आई?
परेशानी ये होता है कि शुरू शुरू में इसको ले आए थे तो हमको ये पता नहीं था कि अब दो चार बकरी रहता है तो आदमी मतलब कहीं चरा भी लेता है, ठोक देता है, बट इतना संख्या में हम चराने तो जाएंगे नहीं, क्योंकि मुझे शर्म, नए नए आए थे तो इस व्यवसाय में तो हमें शर्म भी आता था कि इसको हम चराने कहाँ ले जाएँ, तो हम चराने तो कभी हम गए नहीं इसको लेकर, समझे ना। बट ये है कि मतलब इसको कहीं कहीं से घास वास किसी किसी से मंगवा कर खिलाएँ और बाकी भूसा वूसा, दलहनी भूसा और ये सब मतलब चने के छिलके उलके ये सब खिला के, समझे ना, और अभी तक यहाँ तक इसको पहुँचा है। अब ये है कि नेपियर घास लगाए हुए हैं, समझे ना, और कुछ और जनेरा उनेरा ये सब घास लगाए हैं। अब सीजनली घास अब लगा रहे हैं धीरे धीरे, जानकारी जैसे हो रहा है, अब दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगा। अब ये है कि थोड़ा सा पेट वेट इसका ख़राब हो जाता था, समझे ना, तो मुझे नॉलेज नहीं था, बट एक हमारे मित्र है जो हमें बहुत सहयोग किए हैं और उस सहयोग के कारण अब ये है कि अब सब कुछ ठीक है, समझे ना, अब कोई परेशानी नहीं है। अब धीरे धीरे अब ये हमको लग रहा है कि हम इसमें हम आगे बढ़ रहे हैं। अब
क्योंकि दिल्ली में आप काम करते थे, फिर गांव में आकर बकरी पालन करना शुरू किए हैं, तो अगल बगल के लोग जो पड़ोसी हैं तो काफ़ी हंसते होंगे आप पर।
हाँ, बहुत लोग टिप्पणी लिए, बहुत मज़े लिए कि बताओ मतलब क्या बोलते हैं, बुलेट से घूमता है और फिर भी बकरी पोस रहा है, बकरी चरा रहा है, न जाने क्या क्या कर रहा है। तो लोग बोला, बट हमें लोगों से क्या करना है, हमें तो काम करना है, धंधा धंधा होता है, या छोटा हो या बड़ा हो या कोई हाँ छोट सोचा होता है, वो लोग बोलते हैं कि ये कर रहा है, बकरी पाल रहा है, तो ऐसे वैसे बहुत तरीके के हमारे पापा के साथ भी मतलब लोग कमेंट किया, बट हमारे पिताजी ने बोला कि ये क्या कर रहा है बेटा, लोग हमारे साथ कमेंट करता है, मजाक उड़ाता है, बट हम ये सब चीज़ को इग्नोर करते हुए हम आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं।
सोच छोटा होता है।
अब लोगों को पता चल रहा है कि हाँ ये धंधा बढ़िया है, तो हर कोई मेरे देखे देखे हर कोई सोच रहा है कि मैं भी करूँ। अभी तक मतलब क्या बोलते हैं, हमसे न भी तो कम से कम बीस आदमी अभी तक राय ले चुके हैं कि धंधा हम करें, मतलब वैसे तो पूछने वाले तो काफ़ी लोग पूछते हैं, बट मतलब दो चार बंदे ऐसे हैं जो हमें लग रहा है कि एक साल में दो चार फर्म हमारे नज़दीक खुलने वाला है।
प्रमोद जी, और कोई परेशानी?
परेशानी ये है कि क्या बोलते हैं, हम अभी जो सेट जो बनवाए हुए जिसका बाउंड्री जो किए हुए चार फीट किए हुए समझे ना, और हमारा एक ब्रीडर और क्या बोलते हैं एक दस किलो खसी था समझे ना, वो डेथ हो गया समझे ना। अब कई आदमी आते हैं कि क्या बोलते हैं अपने ब्रीडर से हमारा देसी बकरी क्रॉस करवा दीजिए, तो उसको हम इसलिए मना कर देते हैं क्योंकि हमारा जो भी बकरी है सब वैक्सीनेटेड है समझे ना, सबको वैक्सीन दिए हुए हैं समझे ना, और बाहर की बकरी है कैसी है नहीं है समझे ना, इसलिए हम किसी को मतलब उससे ब्रीडिंग करवाते नहीं है। और लोग इस जलन के कारण क्या हुआ कि हमारे फार्म में कोई पॉइजन फेंक दिया समझे ना, इसके कारण मतलब ये हुआ कि मेरा ब्रीडर जो था जो बहुत महंगा और मतलब बहुत तगड़ा ब्रीडर था, वो ब्रीडर मर गया और दस किलो का मेरा खसी था वो भी डेथ हो गया। बस यही है कि ये परेशानी मतलब ये बहुत बहुत हाँ नॉर्मल ऐसा होता है समझे ना।
गांव में अक्सर ये सब देखा जाता है।
गांव में जलन तो होता ही हर एक दूसरे के, एक दूसरे को देख के जलन कितना आगे ये बढ़ रहा है समझे ना। और आप देख ही रहे हैं कि हम अकेले कमाने वाले हैं और कमा कर ये सब क्या कर रहे हैं, घर द्वार जो भी आप देख ही रहे हैं क्या चीज़ किस हिसाब से मेंटेनेंस करके चल रहे हैं।
बिल्कुल। तो बकरी पालन आप शुरू किए हैं तो मैनेजमेंट किस हिसाब से आप रखते हैं, इसके विषय में हमारे किसान भाइयों को बताइए।
ये मेजरमेंट ये है कि जैसे कि हम दलहनी भूसा मंगवा लेते इकट्ठे, हम क्या बोलते हैं एक ट्रक हम भूसा मंगवा लिए थे और सीजन में ही, और चने का छिलका है और क्या बोलते हैं चोकर और दाना उना जो दरी करवा के मकई गेहूँ और चना उना जो है इसका दरी करवा के हम सब स्टॉक करके रखे हुए हैं।
सीजन में ही,
इसमें है कि हम जो भी इसका मेजरमेंट करते हैं समझे ना, मेरी वाइफ जो है कि इसका मतलब देखभाल, खाना पीना खिलाना, रख रखाव, साफ सफाई मेरी वाइफ करती है।
यानी कि आपकी अनुपस्थिति में इस फार्म की देखरेख आपकी पत्नी करती हैं,
हाँ, मेरी पत्नी करती है। हम है कि साइड से भी मतलब अपना दो रुपया कमाने की कोशिश करता हूँ, बहुत तरीके का व्यवसाय है जो मतलब हम इधर उधर अपना करते हैं काम धंधा। और ये है कि मेरे घर पे मेरी वाइफ रहती है जो हाउस वाइफ है समझे ना, उसके बाद घर में रहती है अकेले, कुछ काम तो है नहीं, तो सोचे क्यों नहीं एक साइड धंधा कर दे समझे ना, तो वो भी इसमें हाथ बटाती है। हमारा ये सहयोग रहता है कि हम बाहर से हर चीज़ मेजरमेंट करके रख देते हैं और वो है कि मतलब खाना पीना खिलाना, देख रखाव सब वही करती है।
सब वही करती हैं।
जी जी।
तो ये प्रमोद जी, आपका जो फार्म है काफ़ी बढ़िया है, खूबसूरत भी लग रहा है और वेल मेंटेन है। ये जो शेड है आपका, इसकी लंबाई चौड़ाई क्या है और बाहर जो आपने घूमने की जगह बना कर रखा है बकरियों के लिए, उसकी लंबाई चौड़ाई कितनी है?
सफाई का मतलब मेरा सेट का मतलब लंबाई जो है वो 40 फीट है और चौड़ाई 20 फीट है। और घूमने के लिए स्पेस हमने काफ़ी मतलब ये मान के चलिए कि करीब एक कट्ठा से डेढ़ कट्ठा में हमने घूमने का स्पेस दिए हैं, जो खाना पीना वो बाहर ही खाता है और अपना घूमता टहलता है समझे ना। और धूप जब होता है या बारिश जब होता है तो अंदर लोग आ जाता है।
प्रमोद जी, एक साल से आप बकरी पालन कर रहे हैं, बहुत सारे किसान भाई आपको देख रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से, तो वो जानना चाहेंगे भाई कि एक साल का अनुभव आपके पास हो गया है, तो कम खर्च में अगर बकरी पालन करना है, अगर उनके पास चराई पर ले जाने का समय नहीं है तो और स्टॉल फीड पर रखना है, तो भाई किस का किस हिसाब से वो खर्च करेंगे कि बकरियों की जो ज़रूरतें हैं, जो शरीर को जो ज़रूरत है वो उसकी भी पूर्ति हो जाए और पैकेट पर भी कम वजन पड़े।
सर इसके लिए बताना चाहेंगे सर कि मतलब जैसे कि अगर हम चराई पे नहीं ले जाते हैं बकरियों को तो भरपूर मात्रा में हरा चारा दीजिए, हरा चारा दीजिए और सीजनली समय में मतलब भूसा खरीद, दलहनी भूसा हो गया या जो भी भूसा जो खा रहा है बकरी, दलहनी भूसा सबसे बेस्ट होता है। दलहनी भूसा खिलाने से ग्रोथ बढ़ता है। तो दलहनी भूसा जो है आप सीजन में खरीद लीजिए, सस्ता मिल जाता है। उसके बाद अपने खेत वेत में मतलब खेत है तो क्या बोलते हैं हरा चारा भरपूर मात्रा में लगवा दीजिए सीजनली, ठीक है। उसके बाद खेत आप जिस भाई के पास नहीं है खेत तो क्या बोलते हैं अपना लीज पे लेके अपना हरा चारा भरपूर मात्रा में लगा दे, समझे ना। और क्या बोलते हैं दो टाइम कम से कम दोपहर में और शाम तक मतलब हम देते हैं कि हरा चारा दोपहर में देते हैं और शाम में भी मतलब चार बजे तक हरा चारा दे देते हैं, ठीक है। मॉर्निंग में है कि हम दलहनी भूसे देते हैं, समझे ना, उसमें अपना मिक्सिंग विक्सिंग कर कर, समझे
यानी कि दो टाइम इनको हरा चारा देते हैं आप और एक समय दलहनी भूसा आपके पास है तो वो उनको देते हैं। बहुत सारे किसान भाई जिनके पास दलहनी भूसा अवेलेबल नहीं है तो क्या गेहूं का भूसा खिला सकते हैं?
बिल्कुल हम भी मतलब स्टार्टिंग किए थे तो हमारे पास मतलब दलहनी भूसा के मतलब क्या बोलते बंदोबस्त नहीं था, तो हमने क्या बोलते गेहूं का भूसा और पैरा कुट्टी जो गांव में धान का जो कुट्टी होता है वो कुट्टी और गेहूं का भूसा और उसको सानी बनाकर उसमें मतलब चोकर और ये चना का छिलका वगैरह जो भी अपना दाना मिश्रण जो होता है वो मिक्स करके खर्चीला पड़ जाता है।
वो थोड़ा सा खर्चीला पड़ जाता है।
बट अब यह है कि हमारा धीरे धीरे अब अनुभव मुझे हो रहा है, अब एक साल का एक्सपीरियंस हो गया तो अनुभव मुझे हो रहा है कि किस तरीके से हम बकरियों को खिलाएंगे कि ताकि हमें मतलब कम खर्च में हमें ये मेरा धंधा चलेगा और बकरी भी खा लेगी और हमें भी दो रुपया हमें भी इनकम होगा, लाभ होगा।
तो आप भूसा एक समय दलहनी भूसा सुबह में खिलाते हैं, उसके बाद दोपहर और शाम को हरा चारा इन लोगों को देते हैं। तो जो दलहनी भूसा देते हैं उसमें कुछ मिलाते हैं या फिर ऐसे ही देते हैं?
उसमें कुछ मिलाते हैं ये है कि चना का छिलका, समझे ना, बस एक चना का छिलका मिला देते हैं या गेहूं का चोकर आता है तो गेहूं का चोकर मिला देते हैं, समझे ना। और मिलर पाउडर, समझे ना, और ऊंचा मिक्स ये सब जो होता है जो उनके मतलब ग्रोथ और पहचान उचान के लिए बढ़िया होता है तो वो चीज़ मिला देते हैं, समझे ना, बस वो देते बस मस्त से खा लेती है।
तो बकरी जो यहाँ पर एक साथ पालन कर रहे हैं बकरी का, तो बीमारी भी तो आती होगी, तो अगर बीमारी आए तो कैसे उसको फेस करते हैं?
ऐसा है ना कि सर हमें ट्रेनिंग तो अभी लिए नहीं है, बट ये है कि आप लोग के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से हम सारी वीडियो हम देखते हैं, उस माध्यम से हमको जानकारी होता है कि मतलब बर्ड बीमारी से कैसे बचाया जाए बकरियों को। तो मतलब अभी है कि हम अपने सारी बकरियों को E T plus T T का वैक्सीन किए हुए हैं। उसके बाद हमने क्या बोलते हैं कि 25 दिन बाद हमने पीपीआर के वैक्सीन दे दिए थे। अब बरसात आने वाला है, इससे पहले हमने क्या बोलते हैं एफएमडी का टीका हमने करवा दिए। अब हमें कोई मतलब ये खतरा नहीं है कि हमारे बकरियों को बीमारी आएगा।
चूँकि आप तो ट्रेनिंग नहीं लिए हैं तो कहीं फंसते हैं तो किससे जानकारी प्राप्त करते हैं?
हम एक हमारे मतलब मित्र बोलिए या मतलब एक फार्मर है जो उनका नाम मतलब राकेश चौधरी हुआ, मतलब चौधरी गोट फार्म से मतलब वो हम उनसे सलाह लेते हैं।
अच्छा, चौधरी गोट फार्म वाले क्या?
वो बेचारे बहुत बढ़िया आदमी है बेचारे, हमको जब भी
क्या ये काली वाली जो बकरी अभी हमारे भाई देख रहे हैं वीडियो के माध्यम से, वहीं से परचेज किए थे क्या?
हाँ हम ये क्या बोलते हैं ये सब प्रेग्नेंट लोडेड बकरी, हम काली वाली बकरी जो भी है ये चौधरी गोट फार्म से, जिनका नाम हुआ राकेश भाई जी, और वो पातेपुर से हम ये बकरी सब लाए थे। जो लोडेड बकरी लाए थे समझे ना, बेचारे बोले थे कि प्रमोद जी ले जाइए बकरी, ये दस दिन के अंदर में बच्चा दे देगा, दस दिन से पंद्रह दिन एक महीना में। और वही हुआ कि दस से पंद्रह दिन एक महीना होते होते सारी बकरी हमारी बच्चा दे दिया।
यहाँ से वहाँ से अगर बकरी आप खरीदे तक ठगाए नहीं हैं?
नहीं नहीं, हम नहीं ठगाए, समझे ना। जो बंदा कहा वो हमारे साथ हुआ कि मतलब सारी बकरी हमारा लोडेड था, बच्चा दिया और बच्चा देने के बाद देखिए कि बच्चा का सब ग्रोथ है, दो दो तीन तीन महीने के बच्चे हैं, समझे ना, जो बढ़िया मतलब वेट में है। और सब बकरी मेरा फिर से प्रेग्नेंट हो गया, सब लोड हो गया, दो दो महीने का सब प्रेग्नेंट है, फिर बस मेरा बकरी।
बकरी के लिए तो आपने बहुत बहुत बढ़िया जगह बनाया है, लेकिन ये जो मेमने हैं उसके लिए आपने बॉक्स क्यों बनाया है?
बॉक्स उसके लिए इसलिए बनाए थे क्योंकि छोटे मेमने जो रहते हैं, क्या बोलते हैं, वो बाहर अगर रहेंगे तो मिट्टी चाट लेते हैं। मिट्टी चाटने में क्या होता है, उनका पेट खराब हो जाता है। पेट खराब होने के कारण मतलब जो है ना वो मोर्टेलिटी हो जाता है, मर जाते हैं बच्चे। इस कारण से मतलब उससे मिट्टी ना चाटे, इसलिए हमने एक बॉक्स बनाए, पिंजरा टाइप के बनाए हुए हैं कि छोटे बच्चे जो रहते हैं वो माँ के मतलब दूध पीने के बाद उसको हम उसको अंदर रख देते हैं, समझे ना। और नहीं तो एक, एक, एक परेशानी और भी आता है कि मतलब एक दूसरे को मतलब बच्चे हाँ, मारता है, समझे ना।
मारता है,
वो एक दूसरे को बच्चों को दूसरी बकरी देख नहीं पाती है, समझे, देख नहीं चाहती है, इसलिए मारता है, समझे ना। मारने के कारण एक दो बच्चे हमारा मोर्टेलिटी भी हो गया, इस कारण से हमने ये बॉक्स बनाए हुए हैं, समझे ना। इसमें है कि सेफ्टी से मेरा बच्चा रहता है, दूध पी लिया, सबको अंदर रख देते हैं, टाइम से निकालते हैं और फिर मतलब अंदर डाल देते हैं।
तो एक साल के दौरान अभी तक आपके फार्म में कितने मेमने की मृत्यु हुई है?
एक साल में मतलब लगभग हमारे करीब पाँच से छः मेमने को मतलब हुई है, वो भी जानकारी न होने के कारण। जानकारी के अब नहीं होती है।
अब नहीं होती है।
अब यह है कि हमें सब चीज़ का जानकारी हो गया, किसी मतलब कोई सी बीमारी में क्या होने पर मतलब कौन सी दवा देना चाहिए, नहीं देना चाहिए, उस सब हमको जानकारी हो चुका है। अब है कि हमारे मेमने मर नहीं रहे। बस यही है कि हाल फिलहाल में मतलब हम एक रिश्तेदारी में चले गए थे, पूरे ऑल टू ऑल फैमिली, घर पे कोई था नहीं, और शायद किसी ने मतलब जलन के कारण मतलब उसको मेरे ब्रीडर को पॉइजन दे दिया था, उसके कारण मेरा ब्रीडर जो है ना एक मर गया और एक दस किलो का खसी था वो मर गया।
तो अभी प्रेजेंट में आपके फार्म में जो ब्रीडर है उसकी नस्ल क्या है और जो बकरी है उसकी नस्ल क्या है?
देखिए हमने शौक से एक जखराना बकरी ले आए थे, बाकी जो है आठ बकरियाँ जो है, जो काली वाली बकरी जो है वो बिट्टल क्रॉस की बकरी है, काली वाली बड़े फ्रेम की बकरी है, बढ़िया बकरी है। और एक हमने शौक से एक जखराना बकरी लाए हुए हैं, जो आप देख सकते हैं कि वो जखराना बकरी है। और उसी के लिए मतलब क्या बोलते हैं, हमने जखराना का ब्रीडर है, मेरा जो ब्रीडर मर गया है वो बिट्टल क्रॉस का ब्रीडर था जो मर चुका है। उसके कारण बाद हम क्या बोलते हैं कि जखराना का ब्रीडर हम चौधरी गोट फार्म से उनसे ही भाई से ले आए हैं, समझे ना। तो बढ़िया ब्रीडर है, समझे ना, देख सकते हैं कि ब्रीडर मेरा वो बैठा हुआ है, समझे ना।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ ये मेरा ब्रीडर है, समझे ना। और अब इसी से क्या बोलते हैं ब्रीडिंग अब आगे करेंगे, समझे ना।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रमोद जी, बहुत अच्छी जानकारी आपके द्वारा हमारे किसान भाइयों की। तो किसान भाइयों, आपने सुना प्रमोद जी की सारी बातों को। एक वर्ष पहले इन्होंने बकरी पालन की शुरुआत की थी, बारह बकरी से इन्होंने शुरुआत किया था। चार ब्लैक बंगाल बकरी और आठ जो है ना ये बड़े नस्ल की काली वाली बकरी से इन्होंने शुरुआत किया था। और आज इनके फार्म में लगभग मेमने और मदर गोट की संख्या मिल अगर कहा जाए तो पैंतीस की संख्या हो चुकी है और अभी ग्रोथ में है। अभी हालांकि पैसा अभी चूँकि यहाँ से बकरी उकरी या कोई जानवर नहीं बिका है, इसलिए इनके पैकेट में पैसा नहीं आया, लेकिन नेक्स्ट ईयर आने की उम्मीद है, अच्छी खासी कमाई इनकी हो सकती है। सारी जानकारी आपको मिल गई होगी आज की वीडियो में, तो इस तरह के और भी अपडेट जारी रहेंगे, तो बने रहिएगा Grow My India channel के साथ। तब तक ख्याल रखिए अपना, धन्यवाद।